नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम डिस्कस करेंगे gas welding के बारे में। gas welding क्या होती है, इसमें यूज़ होने वाले डिफरेंट इक्विपमेंट्स कौन-कौन से हैं, इसमें प्रोड्यूस होने वाली फ्लेम कैसी होती है और ये कितने टाइप की होती है और इसमें कैसे केमिकल रिएक्शन डेवलप होता है। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं कि gas welding क्या होती है। देखिए, gas welding एक फ्यूजन वेल्डिंग प्रोसेस है जिसमें गैसेस का यूटिलाइज करके केमिकल रिएक्शन द्वारा हॉट फ्लेम प्रोड्यूस की जाती है और इसी हॉट फ्लेम का यूज़ हम वेल्डिंग करने में करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब कि gas welding, जैसे नाम से पता चल रहा है, इसके अंदर हमारी गैसेस यूटिलाइज हो रही हैं और इन गैसेस से ही हमारी हॉट फ्लेम डेवलप होती है। कौन-कौन सी गैसेस होती है इसमें जनरली जो हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं वो है एसिटिलीन गैस। इसके साथ साथ हम हाइड्रोजन गैस और natural gas, LPG gas, methane, propane type की गैस का भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए, क्योंकि हमारी सबसे ज़्यादा जो फ्रिक्वेंट यूज़ होती है वो ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस है, इसलिए हम थोड़ा एसिटिलीन गैस को समझ लेते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं एसिटिलीन है क्या। देखिए, एसिटिलीन एक गैस है और किस टाइप की गैस है, एक फ्लेमेबल गैस है, यानी ज्वलनशील टाइप की गैस है। इसका केमिकल फॉर्मूला C2H2 होता है। इससे यह पता चलता है कि एसिटिलीन एक कार्बन और हाइड्रोजन का यौगिक है, यानी इसके अंदर कार्बन भी है और हाइड्रोजन है। एसिटिलीन को कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, तो एसिटिलीन को हम कैल्शियम कार्बाइड की हेल्प से प्रोड्यूस करते हैं। ये था एसिटिलीन के बारे में। चलिए और भी टाइप के हम इसके रिएक्शन को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि, कि एसिटिलीन की हेल्प से केमिकल रिएक्शन कैसे डेवलप होता है। देखिए, जैसा भी मैंने डिस्कस किया आपको, एसिटिलीन को जब हम ऑक्सीजन में बर्न करते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन क्या है, ये इसको बर्न करने में हेल्प करेगी, तो क्या होगा, ये देखिए ऑक्सीजन हमारे कार्बन के साथ मिक्स हो जाएगी, यानी हमारा यहाँ पे CO2 बन जाएगा, CO plus में बचा क्या हमारा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बाहर आ जाएगी, साथ के साथ हमारी हीट प्रोड्यूस होगी। इस तरह से हम हाइड्रोजन का यूटिलाइज फर्दर करते हैं, क्योंकि हम open to atmosphere carbon monoxide को छोड़ नहीं सकते, इसलिए फर्दर इसको दोबारा ऑक्सीजन में रिएक्ट करवाते हैं। यानी कि सेकंड रिएक्शन कैसी होगी हमारी, हम इस पूरे की पूरी रिएक्शन को फिर दोबारा ऑक्सीजन में बर्न करेंगे। अब देखिए क्या होगा, अब यहाँ पे ऑक्सीजन हमारे कार्बन के साथ, कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बना देगी, जिसे CO2 के नाम से जाना जाता है, और हमारी हाइड्रोजन अलग हो जाएगी, साथ के साथ हमारी हीट प्रोड्यूस हो गई। तो इस तरह हम एसिटिलीन और ऑक्सीजन को रिएक्शन करवा के फ्लेम प्रोड्यूस करते हैं। तो ये था हमारा केमिकल रिएक्शन के बारे में। चलिए अब डिफरेंट टाइप की gas welding को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि डिफरेंट टाइप की gas welding कौन-कौन सी होती है।
देखिए, सबसे पहले हमारा जो ऑक्सीजन के साथ, ये हमारा ऑक्सीजन है, अगर हम इसके साथ एसिटिलीन का रिएक्शन करवाएं तो इस तरह की वेल्डिंग को OxygenAcetyleneWelding कहा जाता है। इससे प्रोड्यूस होने वाला जो हमारी हॉट फ्लेम होती है, इसका जो टेम्परेचर है वो अप्रोक्सीमेटली 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, जो कि एक बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है। दूसरा, अगर हम ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन का रिएक्शन करवाएं, मान लीजिए अब हमने एसिटिलीन के जगह यहाँ पे हाइड्रोजन गैस ले ली, ये हमारी हाइड्रोजन गैस आ गई, तो इससे जो हमारी हॉट फ्लेम प्रोड्यूस होगी और उसका जो टेम्परेचर होगा वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारा 2500 डिग्री के अप्रोक्स रहता है। 2000 भी हो सकता है, जनरली 2500 के अप्रोक्स रहता है। तीसरा हम बात करें, अगर हम ऑक्सीजन के रिएक्शन किसी भी नेचुरल गैस से करवा दें, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया प्रोपेन, मीथेन, ब्यूटेन, तो इस तरह की जो वेल्डिंग डेवलप होती है उसको ऑक्सीजन साथ में मीथेन, इथेन, प्रोपेन टाइप की वेल्डिंग कहा जाता है। इनका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत कम होता है, यानी लेस देन 2000 डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखिए, इसमें जो सबसे ज़्यादा जो हमारी टेम्परेचर और यानी फ्लेम जो डेवलप हो रही है वो हमारा OxygenAcetyleneWelding में हो रही है, इसलिए OxygenAcetyleneWelding को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसलिए जनरली gas welding को OxygenAcetyleneWelding के नाम से भी जाना जाता है। ये था इसके डिफरेंट टाइप्स के बारे में कि अब देखिए, अब हम बात करेंगे ऑक्सीजन और acetylene welding के बारे में। ऑक्सीजन और एसिटिलीन का जब हम रिएक्शन करवाते हैं तो उससे दो तरह की वेल्डिंग डेवलप हो सकती है। पहली जो होती है उसको कहते हैं हम low pressure, low pressure oxygen acetylene welding, और जो दूसरी डेवलप होती है उसको कहते हैं हम high pressure oxygen acetylene welding. तो ये था इसमें डिफरेंट टाइप की वेल्डिंग के बारे में with the use of different kind of gases. चलिए अब हम gas welding में यूज होने वाले डिफरेंट इक्विपमेंट्स को समझते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे सिलेंडर की। gas welding में जैसा भी हमने डिस्कस किया, ऑक्सीजन गैस यूज करेंगे, साथ में एसिटिलीन गैस यूज करेंगे, इसलिए दोनों के सिलेंडर का होना जरूरी है। तो हमारे पास दो सिलेंडर है, एक है एसिटिलीन सिलेंडर, दूसरा है ऑक्सीजन सिलेंडर। थोड़ा आप बात करते हैं, देखिए दोनों जो सिलेंडर है, क्योंकि हमारी एसिटिलीन बहुत फ्लेमेबल गैस है तो इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं कलर कोडिंग के थ्रू। इसलिए जो हमारी एसिटिलीन गैस का जो सिलेंडर होता है वो जनरली रेड कलर का होगा बाहर से पूरा, या फिर इसे मैरून कलर भी कर सकते हैं, यानी रेड या मैरून कलर में से एक कलर होगा। इस कलर का जो सिलेंडर होता है उसके अंदर एसिटिलीन गैस भरी जाती है। ऑक्सीजन की बात कर लें, ऑक्सीजन का जो सिलेंडर होता है उसका जो बाहर से कलर होता है वो ब्लैक होता है। ये हमारा प्रॉपर ब्लैक सिलेंडर है। इस तरह से हम इन दोनों को कलर डिफरेंशिएट कर सकते हैं और इजीली पता लगा सकते हैं कि किस सिलेंडर में कौन सी गैस है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। देखिए दोनों सिलेंडरों में जो ऊपर की फीडिंग है वो सेम है। दोनों में दो गेज हैं। एक जो गेज है, मान लीजिए ये गेज, ये प्रेशर गेज है। ये बताएगा प्रेशर गेज कि इस सिलेंडर के अंदर कितना प्रेशर है गैस का। और ये जो दूसरा गेज देख रहे हैं आप, ये वर्किंग गेज है, यानी इस पाइप से जो हमारा फ्लो हो रहा है गैस उसका प्रेशर कितना है। इसके ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे गैस रेगुलेटर है। दोनों साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे गैस रेगुलेटर है। रेगुलेटर क्या करता है? रेगुलेटर इससे जो हमारी गैस फ्लो हो रही है इस पाइपलाइन से, यानी इस होस से, उसके गैस को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, इसलिए इसका नाम रेगुलेटर है। अब देखिए थोड़ा बात कर लेते हैं इसके मटेरियल की। एसिटिलीन गैस में जो रेगुलेटर होता है वो स्टेनलेस स्टील का बनाया जाता है। यहाँ मैं शॉर्ट फॉर्म में एस एस लिख देता हूँ, यानी ये रेगुलेटर हमारा स्टेनलेस स्टील का बनाया जाता है। ऑक्सीजन सिलेंडर की बात करें तो यहाँ पे जो हमारा रेगुलेटर होता है वो ब्रास का बनाया जा सकता है, यानी यहाँ पे जनरली जो होता है वो ब्रास का होता है। अब एक चीज और है इसमें इंपॉर्टेंट, क्योंकि दोनों को हमने अलग-अलग कोड किया है, साथ के साथ इसमें हमारी जो रेगुलेटर की जो थ्रेड होती है वो लेफ्ट हैंड थ्रेड कहलाती है। इनको लेफ्ट हैंड थ्रेड के नाम से जाना जाता है। ऑक्सीजन सिलेंडर के अंदर जो थ्रेड होती है रेगुलेटर की, उनको राइट हैंड थ्रेड के नाम से जाना जाता है। राइट हैंड थ्रेड मतलब यहाँ पे जो हमारा रोटेशन होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा, एसिटिलीन में एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन होगा। इस तरह से भी हम इन दोनों सिलेंडरों को अलग-अलग कर सकते हैं। चलिए ऊपर चलते हैं। आप देखेंगे दोनों साइड यहाँ पे एक पाइप है। इस पाइप को होस पाइप के नाम से जाना जाता है। होस पाइप एक फ्लेक्सिबल रबड़ का पाइप होता है, जो जनरली आपने अपने घर में किचन में जो सिलेंडर के ऊपर जो पाइप आपका गैस से कनेक्ट होता है उसको होस पाइप कहते हैं। ये बहुत अच्छा मोटा थिकनेस का कि किसी भी तरह की कोई लीकेज ना हो, इसका बनाया जाता है और बहुत फ्लेक्सिबल होता है। अब देखिए दोनों पाइप, होस पाइप हमारे एक टॉर्च से कनेक्ट होते हैं। ये हमारी टॉर्च है जो मैंने यहाँ पे रेड कलर के आउटलाइन से बनाई हुई है। इसी को blowpipe के नाम से भी जाना जाता है। ये हमारी टॉर्च है और इसका दूसरा नाम हमारा blowpipe भी है। अब देखिए दोनों हमारी होस पाइप के ऊपर welding torch के अंदर कंट्रोल वाल्व होता है, दोनों के इंडिविजुअल। यहाँ पे हमारा एसिटिलीन का है जो मैंने ब्लू कलर से आपको दिखाया हुआ है, ऊपर हमारा ऑक्सीजन में भी ब्लू कलर से दिखाया हुआ है। ये क्या करते हैं, यहाँ पे हमें प्रॉपर, यहाँ पे क्या होता है, जो हमारी फ्लेम, हमारी मिक्सिंग होती है, हम कितने क्वांटिटी की करना चाहें, ऑक्सीजन कम करके एसिटिलीन बढ़ाना चाहें, एसिटिलीन कम करके ऑक्सीजन बढ़ाना चाहें, उसके लिए यहाँ पे हम कंट्रोल वाल्व को रखते हैं। ये एक तरह से नॉर्मल वाल्व है जो इसके फ्लो रेट को कंट्रोल करते हैं। यानी welding torch का जो मेन काम होता है वो हमारी गैसेस का मिक्सिंग करना होता है। यहाँ पे गैस को मिक्स किया जाता है और करेक्ट प्रोपोर्शन में हमारी आगे भेजी जाती है। आप देखेंगे ये पूरा का पूरा पार्ट हमारा welding torch का पार्ट है। अब जब ये दोनों गैस मिक्स हो गई इस प्रोपोर्शन से, तो हमारे यहाँ से फर्दर एक टिप की हेल्प से बाहर आती है। तो यानी ये जो हमारा पार्ट है इसे टिप कहा जाता है, टिप ऑफ welding torch. इसके अंदर हमारी नोजल शेप की एक नोजल होती है जिसका काम इन दोनों को करेक्ट वेलोसिटी के साथ बाहर निकालना होता है। अब देखिए यहां पर हम बात करेंगे, ये हमारी हॉट फ्लेम है, हॉट फ्लेम। अब जो हमारी हॉट फ्लेम डेवलप होती है, थोड़ा इसको डिस्कस करते हैं कि हॉट फ्लेम क्या होती है और कितने टाइप की होती है। देखिए इसका यहाँ पे मैं थोड़ा इसका बड़ा फिगर बना देता हूँ। ये देखिए ये हमारी फ्लेम है, ये फ्लेम का हमारा जो है कैसा पोर्शन है, अब इसको डिस्कस करते हैं। जैसे ही हमारी टिप से बाहर निकलती है गैसेस, तो हमारी तीन तरह के यहाँ पे जोन डेवलप होते हैं। कैसे? देखिए पहला जो जोन होता है वो कुछ इस शेप का होता है, अभी हम इसको डिस्कस करेंगे। दूसरा जो शेप होती है वो इससे थोड़ा सा बाहर होता है, कुछ इस तरह का। और तीसरा जोन ये मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। इन तीनों जोनों को डिस्कस करते हैं। देखिए जो ब्लू ये जोन है इसको ब्लू जोन के नाम से जाना जाता है। मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ, ये मेरा ब्लू जोन है, ब्लू जोन। इसको इसके ऊपर का जो जोन है, मान लीजिए नंबर वन है और ये नंबर टू है, इसको कहा जाता है हमारा ऑक्सीडाइजिंग जोन, ऑक्सीडाइजिंग जोन। ओके, और ये किस कलर का होता है? ये हमारा रेड कलर का या फिर ऑरेंज कलर का हो सकता है। ओके, अब ये जो तीसरा जोन है, ये मान लीजिए तीसरा जोन है, इसको कार्बोराइजिंग जोन कहा जाता है, कार्बोराइजिंग जोन, यानी कि, और ये किस कलर का होता है, ये जनरली, जनरली येलो कलर का होता है। चलिए अब इन तीनों को थोड़ा सा अच्छे से डिस्कस करते हैं एक टेबल की हेल्प से। अब देखिए, मान लीजिए मैं यहाँ पे एसिटिलीन ले लूँ, मान लीजिए यहाँ पे मेरी एसिटिलीन गैस है, ये एसिटिलीन गैस है और यहाँ पे ऑक्सीजन गैस है। अब इनको मेरे को मिक्स करना है। मान लीजिए मेरा एसिटिलीन गैस का जो रेशियो है वो वन ही है तीनों गैस, तीनों जोन के लिए। अब देखिए, अब यहाँ पे आप समझिए, अगर एसिटिलीन गैस की जितनी क्वांटिटी है उतनी ही क्वांटिटी की अगर मैं यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड करके इस टिप से बाहर निकालूं तो इससे जो हमारी फ्लेम डेवलप होती है उसको कहा जाता है ब्लू जोन, और इसका दूसरा नाम है न्यूट्रल जोन, इसको न्यूट्रल कहा जाता है। ये कैसी है कलर में, ब्लू कलर की है और इसका नाम है न्यूट्रल जोन। इसका जो टेम्परेचर होता है वो लगभग लगभग 3200 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 3500 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है। इसलिए ये इसका मतलब है न्यूट्रल का, यहाँ पे जो कंबशन हो रहा है वो कंप्लीट कंबशन हो रहा है। दूसरा हम बात करते हैं ऑक्सीडाइजिंग जोन का। देखिए ऑक्सीडाइजिंग का मतलब है ऑक्सीजन ज़्यादा है। ऑक्सीजन ज़्यादा होने के लिए आपको एसिटिलीन से ज़्यादा ऑक्सीजन ऐड करनी पड़ेगी। मान लीजिए यहाँ पे मैंने वन के रेशियो में 1.2 टाइप्स और times of acetylene gas, oh sorry oxygen gas add करी, तो इससे जो जोन डेवलप होता है वो नंबर टू का होता है, जिसको हम ऑक्सीडाइजिंग जोन कहते हैं। इसका कलर कैसा होता है, या तो रेड कलर का होगा या ऑरेंज कलर का होगा। यहाँ पे जो कंबशन होता है वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट होता है, इसलिए यहाँ पे जो टेम्परेचर डेवलप होता है वो हमारे ब्लू जोन के मुकाबले कम होता है। कितना होता है, यहाँ जो टेम्परेचर डेवलप होता है वो हमारा 2200 डिग्री सेंटीग्रेड से स्टार्ट होता है और 2500 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में रहता है। यहाँ पे ये इसकी टेम्परेचर लिमिट है। तीसरा हम बात कर लेते हैं अब कार्बोराइजिंग जोन की। देखिए यहाँ पे जो हमारा कंबशन हो रहा है वो इनकम्प्लीट है और किस टाइप का हो रहा है कि कार्बन ज़्यादा है। अब कार्बन ज़्यादा कब होगा, जब आपका ऑक्सीजन हमारी एसिटिलीन से कम हो जाएगी। मान लीजिए यहाँ पर आपका 0.8 यूनिट, मैं एक यूनिट के कंपैरिजन में ऐड कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जोन जो डेवलप होगा वो मेरा कार्बोराइजिंग जोन होगा, जिसका कलर येलो होगा और जो टेम्परेचर डेवलप होगा वो 1600 डिग्री से लेकर 1800 डिग्री अप्रोक्सीमेटली डेवलप होगा। इन तीनों जोन का डिफरेंट डिफरेंट यूज़ है, डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल में यूज़ करते हैं, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में पूरा का पूरा इस हॉट फ्लेम को डिस्कस करेंगे। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। Thank You for watching.